Welcome to pure cooking. चलिए आज बना लेंगे hyderabadi Shadiyon Wala Red Mutton. ये हैदराबादी शादियों में starter के तौर पे सर्व किया जाता है hyderabadi Naan या Rumali Roti के साथ में। गेस्ट के आने पर ये आइडियल रेसिपी है क्योंकि इसमें बस आपने मटन को मैरिनेट करना होता है और सर्व करने से 45 मिनट पहले आपने इसको पका लेना होता है बस लो फ्लेम पर। और इसको देखने की भी ज़रूरत नहीं है, बस बस आपने अब इसको लो फ्लेम पर ढक के पका लेना है और ये Gravy इतनी मज़ेदार सी तैयार हो जाती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये मज़ेदार सी Gravy. सबसे पहले हमने Gravy के लिए मसाला तैयार कर लेना है। तो एक बड़े साइज़ की Onion लेके इस तरह से गोल्डन फ्राई कर लीजिए। 50 ग्राम खोपरा इसे ड्राई रोस्ट करना है। 30 ग्राम Poppy seeds यानी कि खसखस है और 40 ग्राम है काजू, इसे हल्का सा मैंने रोस्ट कर लिया है। सब चीज़ों में पानी डाल के हमने एक पेस्ट बना के साइड में रख लेना है। अब मटन लिया है मैंने, हड्डी वाला मटन है, करीब 750 ग्राम है। इसको अच्छे से धो के छन्नी में रखा था मैंने। अब उसी खुले पैन में मैंने डाल दिया है जिसमें मैंने इसको पकाना है। बस इस बात का ख्याल रखिए कि जो भी पैन आप यूज़ कर रहे हैं वो मोटे तले का हो और इस तरह से वाइड हो, ताकि हम इसको बिना पानी के पकाएं तो ये जले नहीं। और अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो 2 टेबल स्पून भर के हम इसमें ऐड करेंगे Ginger garlic का paste, 2 teaspoon raw papaya paste. Raw papaya paste डालना ज़रूरी है, इसी से मटन गलेगा क्योंकि हम प्रेशर कुक नहीं करने वाले हैं, तो Raw papaya paste ज़रूर डालें। साथ में ऐड करेंगे नमक taste के हिसाब से, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और 2 टेबल स्पून भर के Red chilli powder और 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून भुने हुए जीरे का पाउडर और क्वार्टर टी स्पून hyderabadi Garam Masala powder. Hyderabadi Garam Masala powder की रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप देख के बना सकते हैं। अब सारे मसालों को मटन में अच्छे से मिक्स कर देंगे। जो वीडियो के स्टार्ट में मैंने आपको मसाले बताए थे उसमें थोड़ा सा पानी डाल के मैंने पेस्ट बना लिया है। ये पेस्ट हम इसमें ऐड कर देंगे। याद रखिए कम पानी डाल के आपने इसमें बारीक सा स्मूथ सा पेस्ट बनाना है और ये ऐड कर देना है। और हाफ कप के जितना दही ऐड करेंगे और साथ में ऐड करेंगे एक बड़ा बंच कोथमीर और हाफ बंच पुदीना और 2-3 हरी मिर्ची कट करके। और अब ऐड करेंगे चाइनीज़ के थोड़े से spices, red chilli sauce 2 teaspoon, soya sauce 1 teaspoon. ये डार्क सोया सॉस है, अगर लाइट हो तो आप 2 टीस्पून ऐड करें। और साथ में 1 टेबल स्पून Tomato sauce. ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, लेकिन ये डालने से जो red mutton का taste है, रेड चिकन का, वो खासकर इसमें आता है। तो आप डालना चाहें तो डालें, वरना Dum Ka Mutton प्लेन भी बना सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। साथ में थोड़ा सा फूड कलर ऐड करेंगे, ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें, वरना स्किप कर सकते हैं। और 1 कप ऑयल ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिक्स करेंगे और मटन को हमने मैरिनेट करके रखना है 2 घंटे के लिए, ताकि जो सारे मसाले हैं वो मटन में अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएं। तो जैसे मैंने कहा सारे मसाले लगा दीजिए और इसे मैरिनेट करके रख दीजिए। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट फ्रिज में भी मैरिनेट करके रख सकते हैं और सुबह में बना सकते हैं। तो जिस ग्राइंडर के जार में मैंने इसे मसाला पीसा था, हाफ कप पानी से उसे रिंस करके हाफ कप पानी इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसको मैरिनेट करके रख देंगे एक घंटे के लिए। और एक घंटे के बाद में बिल्कुल लो फ्लेम, यानी आपके स्टोव में जिस सबसे ज़्यादा लो फ्लेम होती है उसी पर आपने इसको पकाना है, क्योंकि ये दम पे पकाया जाता है बिल्कुल लो फ्लेम पर, इसे डिस्टर्ब नहीं करना होता है क्योंकि हमने इसमें सारे मसाले ऐड कर दिए हैं, इवन गरम मसाला भी। तो लो फ्लेम पर इसको आप पका लीजिए। ये देखिए अब सारा मटन अच्छे से पक गया है और ऑयल भी कितने अच्छे से रिलीज़ हो गया है, देख सकते हैं आप। एक पाँच मिनट मैं इसको और पका रही हूँ क्योंकि ये थिक ग्रेवी का सालन होता है। तो बस लो फ्लेम पर इसको मैंने फिर से रख दिया है एक पाँच मिनट के लिए और बिल्कुल गाढ़ी हो गई है जब ग्रेवी, तो इसमें हम थोड़ा सा कोतमीर पुदीना डालेंगे और सर्व कर देंगे। तो बहुत ही सिल्की सॉफ्ट ग्रेवी इसकी होती है और इसका मटन बहुत ही सॉफ्ट अच्छे से पक जाता है क्योंकि हमने इसमें Raw papaya paste भी ऐड किया है। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा है और ऑयल भी कितना अच्छे से रिलीज़ हुआ है। तो मेहमानों के आने पर या फिर अपने घर वालों के लिए वीकेंड स्पेशल में आप इसको ट्राई कर सकते हैं। सेम रेसिपी आप चिकन में बना सकते हैं। चिकन में सिर्फ Raw papaya paste नहीं डालना है, बाकी के सारे Ingredients सेम रहेंगे। तो ये देखिए इसका कलर और टेक्सचर कितना अच्छा आया है। मैंने इसको मेरी होममेड Naan के साथ में सर्व किया है जो मैंने सूजी से बनाई है। अगर आप देखना चाहते हैं उसकी रेसिपी तो मुझे ज़रूर कमेंट करिए, मैं होममेड सूजी की ब्रेड या नान की रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। ये देखिए कितना मज़ेदार ये मटन की ग्रेवी लग रही है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए ये मज़ेदार सी red mutton की रेसिपी। जैसे मैंने कहा ये Fusion रेसिपी है Dum Ka Mutton With Chinese Sauces के साथ में। आप चाहे तो सॉसेस स्किप करके Dum Ka Mutton भी बना सकते हैं। तो ये मज़ेदार सी red mutton की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिए, वीडियो को शेयर करिए अपने से ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको red mutton की रेसिपी अच्छी लगेगी, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching. यहाँ पे मैं आपको मटन को तोड़कर भी दिखा रही हूँ कि कितना सॉफ्ट और जूसी मटन बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, क्योंकि जो दम की टेक्निक होती है क्लोज लिड के साथ में पकाया जाता है, इसी में मटन गल जाता है।